दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के दो और धुरंधरों के बारे में। यानी कि आज हम बात करेंगे Rishi kapoor साहब और अनिल कपूर साहब की सभी फिल्मों के बारे में। यानी कि अनिल कपूर और Rishi kapoor साहब ने अपने पूरे करियर में टोटल कितनी कितनी फिल्मों में काम किया, इनमें से कितनी फिल्में हिट रही, कितनी फ्लॉप रही, कितनी ब्लॉकबस्टर रही और कितनी सुपर हिट रही, बात करेंगे इसी के बारे में। और साथ ही साथ आपको यह भी बताने वाला हूं कि अनिल कपूर या फिर Rishi kapoor किस अभिनेता ने की है अपने पूरे करियर में सबसे ज्यादा हिट और सुपर हिट फिल्में, तो बात करेंगे इसी के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Rishi kapoor साहब की। तो Rishi kapoor साहब ने, जैसा कि हम सभी जानते हैं, अपने करियर की शुरुआत की थी फिल्म बॉबी से। वैसे इससे पहले एज अ चाइल्ड एक्टर वो मेरा नाम जोकर में भी काम कर चुके थे, लेकिन उनकी पहली जो डेब्यू फिल्म है वो है बॉबी। बॉबी साल 1973 में रिलीज हुई थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उसके बाद 1974 में Rishi kapoor साहब की जहरीला इंसान फ्लॉप साबित हुई थी। 1975 में जिंदा दिल फ्लॉप रही थी, राजा फ्लॉप रही थी, रफू चक्कर सुपरहिट साबित हुई थी, खेल खेल में हिट साबित हुई थी। 1976 में Rishi kapoor साहब ने की थी रंगीला रतन, फ्लॉप साबित हुई थी। लैला मजनू ब्लॉकबस्टर रही थी, बारूद फ्लॉप साबित हुई थी, कभी कभी सेमी हिट साबित हुई थी, हम किसी से कम नहीं सुपरहिट साबित हुई थी, दूसरा आदमी फ्लॉप साबित हुई थी, अमर अकबर एंथनी ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 1978 में Rishi kapoor साहब ने की थी फूल खिले हैं गुलशन गुलशन, जो कि फ्लॉप साबित हुई थी। नया दौर फ्लॉप साबित हुई थी, बदलते रिश्ते हिट साबित हुई थी, अनजाने में फ्लॉप साबित हुई थी। उन्नीस सौ उनासी में Rishi kapoor साहब ने की थी सरगम, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। झूठा कहीं का फ्लॉप साबित हुई थी, दुनिया मेरी जेब में एवरेज साबित हुई थी। 1980 में Rishi kapoor साहब ने की थी आपके दीवाने, फ्लॉप साबित हुई थी। दो प्रेमी फ्लॉप साबित हुई थी, धन दौलत फ्लॉप साबित हुई थी, कर्ज हिट साबित हुई थी। 1981 में Rishi kapoor साहब ने की थी कातिलों के कातिल, जो कि बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। नसीब बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी, जमाने को दिखाना है फ्लॉप साबित हुई थी। 1982 में Rishi kapoor साहब ने की थी ये वादा रहा, जो कि फ्लॉप साबित हुई थी। दीदारे यार फ्लॉप साबित हुई थी, प्रेम रोग ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 1983 में Rishi kapoor साहब ने की थी बड़े दिल वाला, जो कि फ्लॉप साबित हुई थी, और कूली, जो कि बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ चौरासी में Rishi kapoor साहब ने की थी दुनिया, फ्लॉप साबित हुई थी। आन और शान फ्लॉप साबित हुई थी, और ये इश्क नहीं आसा फ्लॉप साबित हुई थी। उन्नीस सौ पिचासी में Rishi kapoor साहब ने की थी तवायफ, जो कि बिलो एवरेज रही थी। सितमगर फ्लॉप साबित हुई थी, सागर एवरेज रही थी, और रही बदल गए राही बदल गए फ्लॉप साबित हुई थी।
1986 में Rishi kapoor साहब ने की थी नसीब अपना अपना, जो कि फ्लॉप साबित हुई थी। 1986 में दोस्ती दुश्मनी सेमी हिट रही थी, नगीना सुपरहिट साबित हुई थी, एक चादर मैली सी फ्लॉप साबित हुई थी। उन्नीस सौ सतासी में Rishi kapoor साहब की फिल्में रिलीज हुई प्यार के काबिल फ्लॉप साबित हुई, हवालात फ्लॉप साबित हुई, सिंदूर अबव एवरेज रही। 1988 में Rishi kapoor साहब की फिल्में रिलीज हुई विजय, जो कि फ्लॉप रही, जन्म जन्म फ्लॉप साबित हुई, हमारा खानदान एवरेज रही, घर घर की कहानी फ्लॉप साबित हुई। उन्नीस सौ नवासी में Rishi kapoor साहब ने की थी नकाब, जो कि फ्लॉप साबित हुई थी, हथियार फ्लॉप साबित हुई थी, घराना बिलो एवरेज रही थी, चांदनी सुपरहिट साबित हुई थी, बड़े घर की बेटी फ्लॉप साबित हुई थी और पराया घर फ्लॉप साबित हुई थी, खोज बिलो एवरेज रही थी। 1990 में Rishi kapoor साहब ने की थी शेषनाग, जो कि फ्लॉप रही थी, शेरदिल एवरेज रही थी, आज़ाद देश के गुलाम एवरेज रही थी, अमीरी गरीबी फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में Rishi kapoor साहब ने की थी घर परिवार, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट रही थी, अजूबा फ्लॉप रही थी, हीना हिट रही थी, रणभूमि एवरेज रही थी और बंजारन बिलो एवरेज रही थी। उन्नीस सौ बयानवे में Rishi kapoor साहब ने की थी बोल राधा बोल, जो कि बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी, कसक फ्लॉप रही थी, हनीमून फ्लॉप रही थी, रिश्ता तो हो ऐसा फ्लॉप रही थी और दीवाना हिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ तिरानवे में Rishi kapoor साहब ने की थी श्रीमान आशिक, जो कि फ्लॉप रही थी, साहिबान एवरेज रही थी, साधना फ्लॉप रही थी, गुरुदेव बिलो एवरेज रही थी, अनमोल फ्लॉप रही थी, दामिनी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी और इज्जत की रोटी डिसास्टर रही थी। उन्नीस सौ चौरानवे में Rishi kapoor साहब ने की थी मोहब्बत की आरज़ू, फ्लॉप रही थी, ईना मीना डी का फ्लॉप साबित हुई थी, साजन का घर सेमी हिट रही थी, घर की इज्जत डिसास्टर रही थी, पहला पहला प्यार फ्लॉप रही थी, प्रेम योग डिसास्टर रही थी, साजन की बाहों में डिसास्टर रही थी, उन्नीस सौ पचानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म, हम दोनों एवरेज रही थी और याराना फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ छियानवे में Rishi kapoor साहब ने की थी प्रेम ग्रंथ, जो कि बिलो एवरेज रही थी, दरार फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ सत्तानवे में Rishi kapoor साहब ने की थी कौन सच्चा कौन झूठा, जो कि बॉक्स ऑफिस पर डिसास्टर रही थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में कोई फिल्म नहीं की थी Rishi kapoor साहब ने। उन्नीस सौ निन्यानवे में की थी जय हिंद, जो कि बॉक्स ऑफिस पर डिसास्टर रही थी। दो हज़ार में की थी जो Rishi kapoor साहब थे कारोबार, तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिसास्टर रही थी। इसके अलावा राजू चाचा डिसास्टर रही थी। दो हज़ार एक में Rishi kapoor साहब ने की थी कुछ खट्टी कुछ मीठी, फ्लॉप रही थी। दो हज़ार दो में यह है जलवा फ्लॉप रही थी। दो हज़ार चार में हम तुम हिट रही थी। दो हज़ार पाँच में प्यार में ट्विस्ट डिसास्टर रही थी। दो हज़ार छह में फना सुपरहिट साबित हुई थी और लव का लव के चक्कर में डिसास्टर रही थी। दो हज़ार सात में नमस्ते लंदन बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट रही थी।
2009 में लक बाई चांस फ्लॉप साबित हुई थी, चिंटू जी डिसास्टर रही थी, दिल्ली सिक्स फ्लॉप रही थी, लव आजकल सुपरहिट साबित हुई थी, कल किसने देखा डिसास्टर रही थी। 2010 में Rishi kapoor साहब की फिल्में रिलीज हुई, शादियां डिसास्टर रही थी, दो दूनी चार फ्लॉप रही थी। 2011 में पटियाला हाउस फ्लॉप रही थी, टेल मी ओ खुदा डिसास्टर रही थी। 2012 में अग्निपथ सुपरहिट साबित हुई थी, student of the year hit रही थी, हाउसफुल 2 सुपरहिट साबित हुई थी। अब 2013 में Rishi kapoor साहब ने की थी चश्मे बद्दूर, जो कि बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी, औरंगजेब फ्लॉप रही थी, डी डे फ्लॉप रही थी, बेशरम फ्लॉप रही थी, शुद्ध देशी रोमांस हिट रही थी। 2014 में Rishi kapoor साहब की फिल्म रिलीज हुई बेवकूफिया, जो कि फ्लॉप रही। 2015 में ऑल is well disaster रही। 2016 में कपूर एंड सन्स हिट रही। 2017 में पटेल की पंजाबी शादी डिसास्टर रही। 2018 में Rishi kapoor साहब की फिल्म रिलीज हुई 102 नोट आउट, जो कि बॉक्स ऑफिस पर हिट रही, मुल्क फ्लॉप रही। 2019 में झूठा कहीं का डिसास्टर रही और 2019 में द बॉडी डिसास्टर रही। तो ये था Rishi kapoor साहब का करियर, पूरा करियर, यानी कि साल 1970 से लेकर साल 2019 तक पूरे करियर के मैंने आप बारे में आपको बताया Rishi kapoor साहब के। अब हिट, सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर कितनी फिल्में Rishi kapoor साहब की वो बाद में देखेंगे, लेकिन पहले बात कर लेते हैं हम Anil kapoor साहब की। तो Anil kapoor साहब ने अपने करियर की जो शुरुआत की थी वो की थी फिल्म वो सात दिन से, जो कि फिल्म उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज हुई थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ चौरासी में अनिल कपूर ने की थी मशाल, जो कि फ्लॉप रही थी, अंदर बाहर एवरेज रही थी, लैला फ्लॉप रही थी और लव मैरिज फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ पिचासी में साहिब बिलो एवरेज रही थी, युद्ध सेमी हिट रही थी, मोहब्बत एवरेज रही थी और मेरी जंग सुपरहिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ छियासी में अनिल कपूर ने की थी कहां कहां से गुजर फ्लॉप, जो कि फ्लॉप साबित हुई थी, प्यार का सिंदूर फ्लॉप साबित हुई थी, चमेली की शादी एवरेज रही थी, आपके साथ फ्लॉप रही थी, जाबाज हिट रही थी, प्यार किया है प्यार करेंगे फ्लॉप रही थी, कर्मा सुपरहिट साबित हुई थी और इंसाफ की आवाज सेमी हिट रही थी। उन्नीस सौ सतासी में अनिल कपूर ने की थी इतिहास, जो कि बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी, मिस्टर इंडिया सुपरहिट साबित हुई थी, हिफाजत फ्लॉप रही थी, ठिकाना फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ अठासी में अनिल कपूर ने की थी कसम, जो कि बॉक्स ऑफिस पर अबव एवरेज रही थी, राम अवतार फ्लॉप रही थी, विजय फ्लॉप रही थी, सोने पे सुहागा एवरेज रही थी, तेजाब ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी, इंतकाम फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ नवासी में अनिल कपूर साहब ने की थी राम लखन, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी, जोशीले एवरेज रही थी, ईश्वर बिलो एवरेज रही थी, रखवाला फ्लॉप साबित हुई थी, अभिमन्यु फ्लॉप साबित हुई थी, आग से खेलेंगे एवरेज रही थी, काला बाजार एवरेज रही थी, परिंदा अबव एवरेज रही थी।
1990 में अनिल कपूर ने की थी आवारगी, जो कि फ्लॉप साबित हुई थी। किशन कन्हैया बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी। घर हो तो ऐसा अबव एवरेज रही थी। जीवन एक संघर्ष एवरेज रही थी। अंबा फ्लॉप रही थी और जमाई राजा फ्लॉप साबित हुई थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में अनिल कपूर ने की थी जिगरवाला, जो कि बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। बेनाम बादशाह एवरेज रही थी। प्रतिकार फ्लॉप रही थी और लम्हे फ्लॉप साबित हुई थी। उन्नीस सौ बयानवे में अनिल कपूर की फिल्म रिलीज हुई बेटा, जो कि बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही। जिंदगी एक जुआ फ्लॉप रही। हमला डिसास्टर रही। खेल फ्लॉप रही। हीर रांझा फ्लॉप साबित हुई। अपराधी फ्लॉप साबित हुई। उन्नीस सौ तिरानवे में अनिल कपूर की रूप की रानी चोरों का राजा डिसास्टर रही थी और गुरुदेव बिलो एवरेज रही थी। उन्नीस सौ चौरानवे में अनिल कपूर ने की लाडला, जो कि बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। अंदाज बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। 1942 से लव स्टोरी फ्लॉप साबित हुई। मिस्टर आजाद फ्लॉप रही। उन्नीस सौ पचानवे में अनिल कपूर की त्रिमूर्ति फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ छियानवे में अनिल कपूर साहब की राजकुमार, जो कि फ्लॉप रही। लोफर हिट रही। मिस्टर बेचारा फ्लॉप रही। और उन्नीस सौ सत्तानवे में अनिल कपूर की जुदाई बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही थी। विरासत हिट रही थी। दीवाना मस्ताना हिट रही थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में कभी ना कभी डिसास्टर रही। घर वाली बाहर वाली एवरेज रही। झूठ बोले कौवा काटे फ्लॉप साबित हुई। उन्नीस सौ निन्यानवे में अनिल कपूर ने की थी हम आपके दिल में रहते हैं, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही। बीवी नंबर वन बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही। ताल बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। इसके अलावा 2000 में बुलंदी अनिल कपूर साहब की फ्लॉप साबित हुई थी। पुकार अबव एवरेज रही थी। हमारा दिल आपके पास है बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और कारोबार बॉक्स ऑफिस पर डिसास्टर रही। 2001 में अनिल कपूर ने की थी लज्जा, जो कि फ्लॉप रही और नायक बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। 2002 में अनिल कपूर की फिल्म रिलीज हुई बधाई हो बधाई डिसास्टर रही। ओम जय जगदीश फ्लॉप रही और रिश्ते फ्लॉप साबित हुई। 2003 में अनिल कपूर ने की थी अरमान, जो कि फ्लॉप रही और कलकत्ता में डिसास्टर रही। 2004 में मुसाफिर फ्लॉप रही। 2005 में बेवफा बिलो एवरेज रही। My wife is murder flop रही। नो एंट्री सुपरहिट रही। चॉकलेट फ्लॉप रही। 2006 में हमको दीवाना कर गए अनिल कपूर साहब की फ्लॉप साबित हुई थी। 2007 में सलाम इश्क बॉक्स ऑफिस पर डिसास्टर रही और 2007 की वेलकम बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही। 2008 में अनिल कपूर ने की थी रेस, जो कि बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। टशन बिलो एवरेज रही। युवराज डिसास्टर रही। 2010 में नो प्रॉब्लम फ्लॉप रही। 2012 में तेज डिसास्टर रही। 2013 में अनिल कपूर की रेस टू हिट रही। Shoot and Wadala above average रही। 2015 में दिल धड़कने दो बिलो एवरेज रही थी और वेलकम बैक अबव एवरेज रही थी। 2017 में अनिल कपूर की मुबारकां बिलो एवरेज रही थी। अब 2018 में अनिल कपूर की रेस थ्री, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट रही।
और फन्नी खान डिसास्टर रही थी। इसके अलावा 2019 में एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा फ्लॉप साबित हुई थी और टोटल धमाल बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी, पागलपंती फ्लॉप रही थी। 2020 में अनिल कपूर ने की थी मलंग, जो कि बॉक्स ऑफिस पर एवरेज रही थी। दोस्तों अब अगर बात करें हिट और सुपरहिट फिल्मों की, किसके नाम है सबसे ज़्यादा, तो देख लेते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले तो बात करेंगे Rishi kapoor साहब की। तो Rishi kapoor साहब की टोटल 125 फिल्में हैं, उसमें से 17 फिल्में हिट और सेमी हिट है, सुपरहिट फिल्में 11 हैं, ब्लॉकबस्टर फिल्में 5 है और एवरेज फिल्में 15 है। अब अगर बात कीजिए अनिल कपूर की, तो अनिल कपूर ने जो अपने करियर में की है वो 105 फिल्मों में काम किया है टोटल। अब उसमें हिट और सेमी हिट फिल्में हैं 14, सुपरहिट फिल्में हैं 7, ब्लॉकबस्टर फिल्में हैं 4 और एवरेज फिल्में हैं 25। तो यहाँ पे अब अगर बात की जाए बाजी की, तो Rishi kapoor साहब अनिल कपूर साहब से आगे रहे। अनिल कपूर से ज़्यादा हिट सुपरहिट है Rishi kapoor साहब के नाम। तो Rishi kapoor साहब ने अनिल कपूर और Rishi kapoor साहब में Rishi kapoor साहब ने बाजी मारी है। तो दोस्तों आपको इन दोनों में किसकी परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा।